प्रियमित्रों, मैं आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ. आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण और प्रेरणा दायक विशय पर चर्चा करने के लिए यहां एकत्र हुए हैं. खुद की वैल्यू बढ़ाने के तरीके. यह विशय हम सभी के जीवन में अत्यंत महत्वपूर्ण है. सुकरात कहते हैं कि खुद की वैल्यू को समझना और उसे बढ़ाना हमें व्यक्तिगत और पेशेवर जीवन में उच्चतम शिकरों पर पहुँचने में मदद करता है. 1. आत्मसाक्षातकार, Self-Realization खुद की वैल्यू बढ़ाने का पहला कदम है आत्मसाक्षातकार. आत्मसाक्षातकार का मतलब है खुद को जानना, अपनी ताकतों और कमजोरियों को पहचानना. जब हम खुद को बेहतर तरीके से समझते हैं, तो हम अपनी क्षमताओं को अधिक प्रभावी तरीके से उप्योग कर सकते हैं। ध्यान और मेडिटेशन ध्यान और मेडिटेशन हमें आत्म साक्षातकार में मदद करते हैं। ये प्रथाएं हमारे मन को शांत करती हैं और हमें अपने अंदर जहांकने का मौका देती हैं। जर्नलिंग जर्नलिंग करना भी आत्म साक्षातकार का एक अच्छा तरीका है। अपने विचारों और भावनाओं को लिखने से हमें अपने अंदर के सच को जानने में मदद मिलती है। दो, शिक्षा और ज्यान, Education and Knowledge, ज्यान ही शक्ती है। खुद की वैल्यू बढ़ाने के लिए हमें शिक्षा और ज्यान की ओर ध्यान देना होगा। निरंतर सीखना, निरंतर सीखने की आदत डालें, नए कौशल सीखें, किताबें पढ़ें और विभिन क्षेत्रों में ज्यान प्राप्त करें। इससे न केवल हमारा ज्यान बढ़ता है, बलकि हमारे आत्म सम्मान में भी व्रिध्य होती है। विशेशग्यता विकसित करें। किसी एक क्षेत्र में विशेशग्यता हासिल करें। यह आपकी पेशेवर वैल्यू को बढ़ाने में मदद करता है, और आपको अपने क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण व्यक्ति बनाता है। 3. आत्म समवर्धन, सेल्फ इंप्रूव्मेंट, खुद की वैल्यू बढ़ाने के लिए हमें अपने व्यक्तिगत विकास पर ध्यान देना होगा। इसके लिए हमें आत्म समवर्धन की दिशा में कदम उठाने होंगे। स्वास्थ्य और फिटनेस, शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को प्राथमिक्ता दें। नियमित व्यायाम करें, स्वस्थ आहार लें और पर्याप्त नींद लें। स्वस्थ शरीर और मन से हम अपनी क्षमताओं का पूरा उप्योग कर सकते हैं। व्यक्तित्व विकास अपने व्यक्तित्व को सुधारें। सकारात्मक सोच रखें, आत्म विश्वास बढ़ाएं और अपने संचार कौशल को बेहतर बनाएं। एक अच्छा व्यक्तित्व हमारी वैल्यू को बढ़ाता है। 4. समय प्रबंधन, टाइम मैनेजमेंट. समय कीमती है और इसे सही तरीके से प्रबंधित करना हमें अधिक उत्पादक बनाता है। अच्छा समय प्रबंधन खुद की वैल्यू बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। प्राथमिकताएं तय करें, अपने कारियों की प्राथमिकताएं तय करें और सबसे महत्वपूर्ण कारियों को पहले करें। इससे हम अधिक उत्पादक और संगठित रहते हैं। समय का सही उप्योग, समय को बरबाद न करें। सोशल मीडिया और अन्य समय बरबाद करने वाली गतिविधियों से बचें। इसके बजाए अपने समय का उपयोग सीखने और खुद को सुधारने में करें। 5. सकारात्मक संबंध, Positive Relationships हमारे संबंध और Network हमारी Value को बढ़ाने में महत्वपूर्ण होते हैं। सकारात्मक संबंध हमें समर्थन और प्रेरणा देते हैं। समर्थन प्रणाली एक मजबूत समर्थन प्रणाली बनाएं जिसमें आपके परिवार, दोस्तों और सहकर्मी शामिल हों। ये लोग आपको प्रेरित करते हैं और मुश्किल समय में समर्थन देते हैं। Networking पेशेवर Networking करें। विभिन्न क्षेत्रों के लोगों से मिलें और उनके साथ सकारात्मक संबंध बनाएं। इससे आपके पेशेवर अवसर बढ़ते हैं। आत्म प्रेरणा, हमारे जीवन में एक महत्व पूर्ण भूमी का निभाती है। जब हम खुद को प्रेरित रखते हैं, तो हम अधिक उर्जावान और उत्साही रहते हैं। लक्ष निर्धारण, स्पष्ट और यथार्थवादी लक्ष निर्धारित करें। लक्ष हमें दिशा देते हैं और हमें प्रेरित रखते हैं। 7. सेवा और योगदान, सर्विस एंड कांट्रिब्यूशन खुद की वैल्यू बढ़ाने का एक महत्व पूर्ण तरीका है सेवा और योगदान। जब हम दूसरों की मदद करते हैं, तो हमारी आत्म संतुष्टी और value बढ़ती है. समाज सेवा समाज सेवा में शामिल हो। विभिन्न सामाजिक कारें में भाग लें और जरूरत मंदों की मदद करें. इससे न केवल समाज में आपकी value बढ़ती है, बलकि आपके आत्म सम्मान में भी वृद्धि होती है निस्वार्थ सेवा, निस्वार्थ सेवा करें दूसरों की भलाई के लिए काम करें बिना किसी स्वार्थ के इससे हमारी आत्मा को शान्ती मिलती है और हमारी वैल्यू बढ़ती है हमारी value को बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण तत्व है. उच्च आत्म सम्मान से हम अपने आपको अधिक मूल्यवान और सम्मानित महसूस करते हैं. आत्म सम्मान बढ़ाएं. अपनी क्षमताओं पर विश्वास करें और खुद को सम्मान दें. आत्म सम्मान को बढ़ाने के लिए सकारात्मक सोच और आत्म प्रशंसा का अभ्यास करें negative self-talk से बचें, नकारात्मक आत्म वारता से बचें खुद को निराश करने वाले विचारों से दूर रहें और सकारात्मक विचारों को अपनाएं नौ, पेशेवर विकास, professional development पेशेवर विकास, हमारी value को बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है अपने करियर में आगे बढ़ने के लिए निरंतर विकास करें प्रशिक्षन और कार्यशालाएं विभिन प्रशिक्षन और कार्यशालाओं में भाग लें इससे आपके कौशल में सुधार होता है और आपकी पेशेवर value बढ़ती है करियर योजना, अपने करियर की योजना बनाएं और अपने लक्षियों को प्राप्त करने के लिए रणनीती बनाएं इससे आप अपने करियर में आगे बढ़ सकते हैं और उच्चतम शिकरों पर पहुँच सकते हैं अंत में सकारात्मक द्रिष्टिकोंड रखना खुद की value बढ़ाने के लिए आवश्यक है सकारात्मक द्रिष्टिकोंड हमें जीवन की चुनोतियों का सामना करने में मदद करता है और हमें आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है आभार व्यक्त करें आभार व्यक्त करने की आदत डालें जीवन की छोटी-छोटी खुशियों के लिए आभारी रहें इससे आपका द्रिष्टिकोंड सकारात्मक होता है समस्याओं को अवसर समझे समस्याओं को अवसर के रूप में देखे चुनोतियों को एक नई संभाव ना माने और उनसे सीखे इससे आपकी वैल्यू बढ़ती है प्रियमित्रों खुद की वैल्यू बढ़ाना एक निरंतर प्रक्रिया है इसके लिए हमें आत्म साक्षातकार शिक्षा आत्म समवर्धन समय प्रबंधन सकारात्मक संबंध आत्म प्रेरणा सेवा और योगदान आत्म सम्मान पेशेवर विकास और सकारात्मक द्रिष्टिकोन को अपनाना होगा जब हम इन सभी पहलूँ पर काम करते हैं तो हम अपनी वैल्यू को बढ़ा सकते हैं और जीवन में उच्चतम शिखरों को प्राप्त कर सकते हैं अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें